हे गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं बैंकिंग सेक्टर के बारे में, क्योंकि देखिए बैंकिंग सेक्टर में कुछ बड़ा गड़बड़ होने वाला है, वो भी लगभग दो सप्ते के अंदर। हाँ, लगभग टू वीक्स के अंदर कुछ ना कुछ आप लोगों को बड़ा गड़बड़ देखने को मिल जाएगा। आप चाहे किसी भी बैंक में निवेश किए हो, या तो बड़े से बड़े बैंक में या तो छोटे से छोटे बैंक में। अगर देखिए, अगर आपने छोटे छोटे बैंकों में पैसा लगाया है, जैसे मान लीजिए कि सिंडिकेट बैंक हो गया, विकास बैंक हो गया, और भी बहुत सारे छोटे छोटे बैंक है, तो वहाँ पर मैं आपको बोलूँगा सावधान रहने की ज़रूरत है। बहुत सारे ऐसे हैं बैंक ऑफ बड़ौदा जो आज तक पाँच साल या दस साल हो गया नीचे आ चुका है, लेकिन एक पैसा का भी प्रॉफिट नहीं दिया और आज तक लोगों को फंसा के रखा। और क्या गड़बड़ होने वाला है वो भी आपको पता ही होना चाहिए। जैसे कि आपको पता है इसके बारे में कि सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत बड़ा जो है फैसला चल रहा है बैंकों के लिए, ठीक है, वो है मोरेटोरियम के ऊपर, ठीक है, पेमेंट के लिए। अब देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि बैंक क्या बोलना चाहते हैं। बैंक बोल रहे हैं कि भाई मुझे क्या चाहिए, इंटरेस्ट चाहिए, इंटरेस्ट चाहिए, और दूसरी बात इंटरेस्ट के ऊपर मुझे इंटरेस्ट चाहिए। मतलब ये तो इंटरेस्ट आपने दिया, अब इसके ऊपर भी मुझे इंटरेस्ट चाहिए पूरा पैसा के ऊपर। तो सबसे बड़ी बात है यहाँ पर आपको क्यों चाहिए। यहाँ पर देखिए बैंक भी तो कुछ ऐसे भी नहीं बोल देंगे ना कि हाँ भाई मुझे चाहिए तो देना पड़ेगा, ऐसी तो गवर्नमेंट नहीं है ना। इन्होंने बोला कि जब आपने मोरेटोरियम के लिए बोला भाई सही है, ठीक है, लेकिन जब मोरेटोरियम था तो भी तो हमने फिक्स डिपॉजिट पे हमने पैसा दिया ना, अपने कस्टमर को पैसा दिया ना, ऐसा तो नहीं है कि उनका वेट रोक दिया गया था, पैसा दिया तो भाई मुझे क्यों नहीं मिलेगा। ये था कि मैंने लोगों को क्यों पैसा दिया, उस तरीके से मुझे भी चाहिए। अब यहाँ पर गवर्नमेंट बोलती है कि भाई अर्थव्यवस्था खराब थी जिसकी वजह से तुमको यहाँ लोगों को मोरेटोरियम देना पड़ा। अब बैंक क्या बोल रही है कि आपको इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ये बैंकों का कहना है। अब उन्होंने बोला, सीधी बात बोल दिया जितने कस्टमर थे कि मेरे पास पैसे नहीं है इंटरेस्ट पे करने के लिए, ठीक है। अब वो जो कस्टमर है वो इंटरेस्ट भी नहीं पे करना चाहते हैं। अब ये बोल रही है कि भाई ये तो मैं लूँगा और दूसरी बात मैं इंटरेस्ट के ऊपर भी इंटरेस्ट लूँगा। अब इससे क्या होता है, तो गवर्नमेंट ने बोला कि भाई लॉकडाउन के अंदर में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका जॉब नहीं है, ठीक है, उनको जॉब से निकाल दिया गया है, उनको सैलरी मतलब सैलरी जिनको टेन थाउजेंड मिलता था उनमें कट करके हो सकता है कि उनको सेवन थाउजेंड दिया जा रहा हो, तो मतलब उनका सैलरी भी कम हो गया और मतलब वो इंटरेस्ट तो पे ही नहीं कर पाएंगे और ऊपर से तुम मांगोगे तो कहाँ से दे पाएंगे। इसका मतलब है कि गवर्नमेंट, अगर गवर्नमेंट देखो तो ये पब्लिक के फेवर में है और बैंकों को देखिए बैंकिंग के साथ साथ फाइनेंस सेक्टर पे भी फोकस कीजिएगा, दोनों तरफ से फंसे हुए हैं, इधर से भी इधर से भी। हालांकि इसको टाइम दिया गया है, दो वीक का टाइम दिया गया है और हो सकता है कि आज आपको अपर आप ऊपर जाते हुए नजर आ रहा है, लेकिन आने वाले दिनों में आपको थोड़ा बहुत तो कुछ ना कुछ आपको गड़बड़ देखने को मिल जाएगा। या आपने Yes Bank में पैसा लगाया है, बजाज फाइनेंस में पैसा लगाया है, IDFC फर्स्ट बैंक में पैसा लगाया है, HDFC Bank में पैसा लगाया है और मान लीजिए RBL Bank में पैसा लगाया है, पंजाब बैंक में पैसा लगाया, सभी में से मैं आपको बोलूँगा थोड़ा सा सावधानी बरतनी होगी आप लोगों को। और यहाँ पर गवर्नमेंट ने बता दिया है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया है कि भाई यहाँ पर आपको जो है लास्ट ऑर्डर यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, ठीक है। ये मतलब लास्ट ऑर्डर का मतलब है इसके और इसके आगे और भी कोई सुनवाई नहीं की जाएगी, यहाँ पर भी जो है वहाँ पर ही किया जाएगा। और इनको ये भी बोल दिया गया कि एनपीए के लिए थोड़ा सा मतलब नहीं करने के लिए बताया गया, लेकिन फिर भी यहाँ पर मैं वेट करने के लिए बताया जा रहा।
और ये जो डेफर्ड पेमेंट को जो डेफर्ड कर दिया गया है ईएमआई के लिए, ये बहुत बड़ी समस्या है। ये आपको एक ना दिन, एक ना एक दिन आपको झटका देखने को मिल जाएगा जो कोविड नाइन्टीन की वजह से हुआ। देखिए बैंकों को यहाँ पर एफडी देना पड़ा, ठीक है, एफडी देना पड़ा इधर, और इनको जो पीछे से इंटरेस्ट आने वाले थे वो भी इनको नहीं मिला। मतलब एक तो यहाँ पर मिला नहीं, ऊपर से इनको देना भी पड़ गया। तो ये क्या हो गया, ये बैंकों के साथ जाती हो गई, ठीक है। अब पब्लिक के पास, पब्लिक को भी नुकसान हुआ, ऐसी बात नहीं है। मतलब अब क्या है कि बैंक दोनों तरफ से फंसे हुए हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्या है ना कि आप थोड़ा डिस्टेंस बना के रखोगे बैंकिंग सेक्टर से और फाइनेंस सेक्टर से तो थोड़ा आप बच जाओगे। लेकिन आप सोचो कि भाई मैं अंतर चला जाता हूँ, एक बार देखिए आप जब फंस जाइएगा तो आपको निकलने का चांसेस थोड़ा सा कम नज़र आएगा। अब देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपने बैंकिंग सेक्टर में ख़रीदा है तो आप लेके निकल जाओ, बिल्कुल नहीं। मतलब आप ऐसा नहीं कि पोर्टफोलियो खाली करना। हाँ, अगर आपने अच्छे स्टॉक में निवेश नहीं किया है तो आप निकल सकते हो। जैसे एक मैं एक एग्जांपल देना चाहता हूँ, बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक है। तो ये बैंक की हालत अगर हम देखना चाहते हैं तो ये बैंक लगभग स्टार्ट हुआ था, ठीक है, लगभग सेवन रुपीज़ के आसपास स्टार्ट हुआ था, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी दिया था, ठीक है, टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास गया था। लेकिन उसके बाद अगर देख सकते हो तो केवल गिरावट ही गिरावट देखने को मिला और यहाँ से देखिए ये ऊपर जाने का कोई चांस ही नहीं था, ठीक है। तो अगर आप ऐसे बैंक में निवेश करते हो और आप सोचते हो कि नहीं भाई ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, तो इतना याद रखना फॉलोइंग नाइफ को कभी भी हम नहीं पकड़ सकते गिरते हुए। अब देखिए सेंट्रल बैंक का हाल देख लीजिए, सेंट्रल बैंक का क्या हाल है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो लगभग लोग यहाँ पर डूब ही चुके हैं। आज के रेट में आपको सिक्सटीन रुपीज़ का प्राइस दिख रहा है, वो भी पता नहीं कैसे कैसे आप लोगों को वो दिख रहा। अगर आप देखना चाहोगे तो ये देखिए टू हंड्रेड रुपीज़ का लेवल टच किया था। देखिए होता क्या है ना, जब एक स्टॉक का प्राइस नीचे आ जाता है, जब ऊपर चला जाता है ना, तो हम सोचते हैं कि ये मल्टीबैगर बन चुका, लेकिन ऐसा नहीं होता। आपको सही तरीके से जानकारी लेना चाहिए और उसके बाद फिर देख सकते हैं एक बार लोगों को फंसाया और फंसाने के बाद केवल गिरावट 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 गिरावट। और आज के रेट में तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो लोअर सर्किट है लोगों को यहाँ पर तो डुबा ही दिया गया है, ठीक है। तो ऐसे बैंक में अगर आप पैसा लगाओगे तो क्या आपको लगता है आपके पास क्या उम्मीद है कि मेरा पैसा वापस आ सकता है? सबसे पहले बात, अगर आपने इसको मान लेते कि टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास गया था, अगर आपने इसको हंड्रेड रुपीज़ में भी खरीदा होगा तो आज के रेट में सिक्सटीन रुपीज़ पे, ये मतलब समझ रहे हैं ना, सिक्सटीन रुपीज़ का स्टॉक हंड्रेड रुपीज़ तक चला जाएगा, कितना बड़ा स्टॉक बन जाएगा, ठीक है। तो नहीं जा सकता, इतना ऊपर नहीं जा सकता, वो भी बैंकिंग सेक्टर में ऐसा एक्सपेक्टेशन करना थोड़ा मुश्किल है। और वन मोर बैंक, ठीक है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र। अगर आप इसमें ये समझ के पैसा लगा रहे हो कि ये लंबे समय में आपको अच्छा प्रॉफिट देगा, क्योंकि यहाँ पर आपको टू परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है, तो इतना याद रखिए, ये इसका चार्ट देख के आपको यही पता लगता है कि भाई ये दो रुपये ऊपर जाता है तो दस रुपये नीचे जाता, फिर दो रुपये ऊपर जाता तो फिर दस रुपये नीचे जाता, फिर दो रुपये ऊपर जाएगा तो दस रुपये नीचे जाएगा, मतलब ये टेन रुपीज़ का गिरावट होता, दो रुपये रिकवर होता, मतलब माइनस एट। फिर यहाँ पर आपको टेन रुपीज़ का गिरावट हुआ है और दो रुपये का ऊपर गया, फिर यहाँ पर माइनस एट, मतलब सोच सकते हो माइनस सिक्सटीन, ठीक है, मतलब माइनस सिक्सटीन परसेंट ये जो है स्टॉक गिर चुका। तो ऐसे ही स्टॉक गिरते हमें पता नहीं चलता। देखिए लॉजिक क्या होता है, मैं एक बार और समझाता हूँ, ठीक है। ये क्या होता है कि भाई दो परसेंट की अपर सर्किट है, ठीक है, दो परसेंट की अपर सर्किट है और क्या होता है दस परसेंट की गिरावट होती है, फिर दो परसेंट की अपर सर्किट लगती है या फिर दस परसेंट की गिरावट होती है, फिर दो परसेंट की अपर सर्किट होती है, दस परसेंट की गिरावट होती है। तो हम समझते हैं कि नहीं भाई स्टॉक तो ऊपर जा रहा, खरीद लो। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं क्या आपको दस दस परसेंट मतलब यहाँ पर थर्टी परसेंट का आपको नुकसान हुआ, और यहाँ पर अगर देख सकते हैं तो लगभग कितना एक अप्रॉक्सीमेटली मान लेते हैं, ठीक है ना, इस तरह से बस नॉर्मल प्लस कर रहे हैं और कुछ नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सिक्स, मान लीजिए अगर रुपीज़ में भी देख रहे हो तो सिक्स रुपीज़ का नुकसान है और यहाँ देख सकते हैं सिक्स रुपीज़ का प्रॉफिट है और थर्टी रुपीज़ का नुकसान है। क्या आप ऐसा बिजनेस करना चाहोगे? बिल्कुल नहीं करना चाहोगे। उसी तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं आज के रेट में लगभग टू परसेंट का अपर सर्किट है और यहाँ देखिए ऊपर गया, फिर इससे भी नीचे चला गया, फिर ऊपर गया, फिर इससे भी नीचे, फिर यहाँ देखिए ऊपर थोड़ा नीचे। तो ऐसे स्टॉक्स में अगर बैंकिंग सेक्टर में इन्वेस्टेड, इन्वेस्टेड हो, पहले से एग्जिस्टिंग हो, तो मैं आपको बोलूँगा थोड़ा सा सावधानी आपको बरतना पड़ेगा। अगर आपने अच्छे स्टॉक में खरीद रखा है तो होल्ड कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने अच्छे स्टॉक में नहीं खरीदा है तो मैं आपको बोलूँगा कि निकलने की कोशिश कीजिए। और फिर देखिए सुप्रीम कोर्ट ये जो लास्ट आपको फेवर में आपके दे सकती है, देखिए क्या वहाँ पर ऑर्डर आपको निकल के आता है, किसके फेवर में आता है, तो वहाँ पर आप लोगों को कुछ ना कुछ आपको गड़बड़ देखने को मिल सकता है। तो तब तक सावधान रहिए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो और आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में खोल सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको फ्री में दिया जा रहा है, बहुत सही, आपको डीमेट अकाउंट फ्री में मिल जाएगा और वैसे भी धीरे धीरे आपको नॉलेज भी मिल जाएगा। और इतना बड़ा एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म, यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ रहता है, दोनों सेफ रहता है। इससे अच्छा प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिल सकता। यहाँ पर एक ग्रुप है, ये एंजल का खुद का ग्रुप है। अगर आप इनको कॉल करके बोलोगे तो ये आपको ऐड कर लेंगे, बताया जाएगा कौन सा स्टॉक खरीदना है, नहीं खरीदना है, कब बेचना है, नहीं बेचना, और कब खरीदना चाहिए और कब नहीं खरीदना चाहिए, किस प्राइस पर खरीदना चाहिए, स्टॉप लॉस क्या रखना चाहिए, टारगेट क्या रखना चाहिए, सब आपको बताएंगे। डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ग्रुप में आपको ऐड कर लिया जाएगा। केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्रा डे ट्रेड में जो हर जगह लिया जाता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।